ओम हनुमते नमः। सभी के लिए मंगल कामना के साथ मैं Krishnagopal Pandey आपका स्वागत करता हूँ। आज का विषय है हनुमान चालीसा की रचना कैसे हुई। हनुमान चालीसा एक काव्यात्मक लघु रचना है। इसमें पवनपुत्र हनुमान जी की सुंदर स्तुति की गई है। हनुमान जी की आराधना उपासना के लिए हनुमान चालीसा का पाठ एक उत्तम साधन है। हनुमान चालीसा की रचना कब हुई और कैसे हुई, इसके संबंध में एक कहानी है, जो मात्र सुनी सुनाई बात नहीं है, बल्कि एक ऐतिहासिक घटना है। इस घटना का उल्लेख अंग्रेजी में लिखी हुई दो पुस्तकों में मिलता है। एक पुस्तक का नाम है Warrior Ascetics and Indian Empires, जिसके लेखक हैं William R Rinch, जिसका प्रकाशन Cambridge University Press द्वारा किया गया है। और दूसरी पुस्तक का नाम है Hanuman's Tales : The Message of a Divine Monkey, जिसके लेखक हैं Philip Lutgen Dorf, जिसका प्रकाशन Oxford University Press द्वारा किया गया है। हनुमान चालीसा की रचना के संबंध में एक कहानी इस प्रकार है। यह घटना उस समय की है जब मुग़ल सम्राट अकबर का राज्य था। एक बार एक युवा ब्राह्मण की आकस्मिक मृत्यु हो गई। उसकी शव यात्रा की तैयारी हो रही थी। योगानुयोग से उसी समय तुलसीदास जी का वहाँ आगमन हुआ। उनकी महानता से सभी परिचित थे। किसी के सुझाव पर मृत युवक की पत्नी ने आकर उनके चरण स्पर्श किए। तुलसीदास जी ने उस महिला को अखंड सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद दे दिया। आशीर्वाद मिलते ही वह महिला फूट फूट कर रोने लगी और रोते हुए उसने बताया कि मेरे पति की तो अभी अभी मृत्यु हुई है, उसकी अंतिम यात्रा की तैयारी हो रही है। तुलसीदास जी ने कहा कि मेरे मुख से निकले हुए शब्द भगवान श्री राम की कृपा से कभी भी असत्य नहीं हो सकते हैं। ऐसा कहकर वे उस युवक के मृत शरीर के पास गए और जितने भी व्यक्ति वहाँ उपस्थित थे उन सभी को आंखें बंद करने और श्रद्धा और विश्वास के साथ राम नाम मंत्र का जप करने के लिए कहा।
सभी ने ऐसा ही किया और कुछ समय बाद वह युवक राम नाम के जप के प्रभाव से जीवित हो गया। यह दृश्य देखकर सभी अचंभित हो गए। यह बात बादशाह अकबर तक पहुँची। अकबर ने कहा कि ऐसे चमत्कारी व्यक्ति को हम भी देखना चाहते हैं। इसलिए उसने तुलसीदास जी को दरबार में उपस्थित करने का आदेश दिया। संदेशवाहक इस संदेश को लेकर तुलसीदास जी के पास गया। उसने उन्हें अकबर के सामने उपस्थित होने के लिए कहा। तुलसीदास जी ने संदेशवाहक से कहा कि मैं तो संत हूँ, मुझे बादशाह से क्या काम है, मैं दरबार में नहीं आ सकता। संदेशवाहक ने तुलसीदास जी के निर्णय से अकबर को अवगत करा दिया। अकबर ने क्रोधित होकर कहा, हम बुलाएँ और वह न आए, जाओ उसे पकड़ कर ले आओ। अकबर के आदेश की पालना में तुलसीदास जी को बंधक बनाकर अकबर के सम्मुख प्रस्तुत किया गया। अकबर ने तुलसीदास जी से कहा, हमने सुना है कि तुमने किसी मृत युवा ब्राह्मण को जीवित कर दिया है। हम चाहते हैं कि हमारे सामने भी कोई चमत्कार दिखाओ। तुलसीदास जी ने कहा, मैं कोई चमत्कार करना नहीं जानता हूँ, न मैंने कोई चमत्कार किया है। मैं तो केवल भगवान राम को जानता हूँ और जो कुछ भी हो रहा है प्रभु राम कर रहे हैं। अब तो अकबर ज़्यादा क्रोधित हो गया और बोला, हमारी आज्ञा का उल्लंघन कर रहे हो। हम देखते हैं तुम्हारे राम तुम्हारे लिए क्या करते हैं। ऐसा कहकर तुलसीदास जी को जेल में बंद करने का आदेश दे दिया। उन्हें बंदी बनाकर फतेहपुर सीकरी के किले में कारागार में डाल दिया गया। तुलसीदास जी ने तनिक भी प्रतिक्रिया नहीं दी और राम नाम का जप करते हुए कारागार में चले गए। उन्होंने भगवान श्री राम में आस्था बनाए रखी और कारागार में रहकर ही हनुमान चालीसा की रचना की और निरंतर इसका यानी हनुमान चालीसा का पाठ करते रहे। हनुमान चालीसा के पाठ के प्रभाव से चालीसवें दिन एक चमत्कार हुआ। हजारों बंदरों ने एक साथ अकबर के महल पर हमला कर दिया। कुछ बंदर लोगों के घरों में घुस गए। चारों तरफ उत्पात मचा दिया। नगर रक्षक और मुगल सैनिक असहाय होकर वानर सेना की लीला को देखते रहे।
वे बंदरों का कुछ भी नहीं कर सके। इतने सारे बंदरों के उत्पात को देखकर सब सब तरफ़ हाहाकार मच गया। निरुपाय और असहाय होकर अकबर ने बीरबल से पूछा, बीरबल, यह क्या हुआ? बीरबल ने उत्तर दिया, आप चमत्कार देखना चाहते थे न तो देखिए यह चमत्कार। आपने तुलसीदास जी को कारागार में डाल दिया, ये उसी का परिणाम है। तुलसीदास जी राम भक्त हैं और राम भक्त की हनुमान जी अवश्य सहायता करते हैं। अकबर ने स्थिति की गंभीरता को समझा और तुलसीदास जी को कारागार से बाहर निकालने का आदेश दे दिया तथा पश्चाताप का भाव लाकर उन्हें सम्मानपूर्वक मुक्त कर दिया। जेल से बाहर आकर तुलसीदास जी ने वंदन की मुद्रा में हाथ ऊपर उठाए। उनके ऐसा करते ही बंदरों का उत्पात शांत हो गया। कुछ ही क्षणों में सारे के सारे बंदर पता नहीं कहाँ चले गए। इस घटना के बाद बादशाह अकबर जीवन भर तुलसीदास जी के अंतरंग स्वजन की तरह रहे और शाही फरमान जारी कर दिया कि राम और हनुमान की उपासना करने वाले इस हिंदू संत को हमारे साम्राज्य में कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। यदि आप इस कहानी को पढ़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं। इसके साथ ही हनुमान चालीसा की रचना से संबंधित कहानी का विवरण समाप्त हुआ।